Hello everyone, welcome है shubh nursing classess. तो आज की क्लास में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं brain Cancer से। तो हमने प्रीवियस क्लासेस में कई कैंसर्स के बारे में डिस्कशन किया था। तो आज का जो हमारा टॉपिक रहने वाला है वो है brain Cancer, या फिर हम इसे brain tumor भी बोल सकते हैं। तो brain Cancer, brain tumour से क्या-क्या हमें परेशानी हो सकती है, क्या-क्या इसके लक्षण होते हैं, या फिर किस-किस कारणों से brain tumor होता है या फिर ब्रेन में CANCER होता है, तो आज की क्लास में हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। फर्स्ट ही तो हम यहाँ पर देखते हैं brain Cancer क्या है। तो brain Cancer, जैसा कि हमने सारे कैंसर्स के बारे में डिस्कशन किया था कि एबनॉर्मल सेल की ग्रोथ को हम CANCER बोलते हैं, तो सेम कंडीशन क्रिएट होगी कि अगर ब्रेन में जो हमारी एबनॉर्मल ग्रोथ है सेल की, मतलब सॉरी सेल की अगर एबनॉर्मल ग्रोथ होने लगती है तो उसे हम brain tumor या फिर brain Cancer कहते हैं। जैसे कि यहाँ पर देखते हैं, a brain tumour occur when abnormal cell from within the brain. There are two main types of tumour. अब जैसे कि हमने देखा कि जो एबनॉर्मल ग्रोथ होती है सेल की वो ट्यूमर का फॉर्म कर लेती है, या फिर उसे brain tumor हम बोलेंगे। अब ये जो ट्यूमर होता है ये भी टू टाइप्स का होता है, एक होता है बिनाइन ट्यूमर और एक होता है मैलिग्नेंट ट्यूमर। अब बिनाइन ट्यूमर क्या होता है? बिनाइन ट्यूमर इससे हम नॉन कैंसरस भी बोलते हैं और मैलिग्नेंट ट्यूमर को हम कैंसरस बोलते हैं, क्योंकि मैलिग्नेंट जो ट्यूमर होता है वो पूरे टिश्यू को और अदर ऑर्गन्स में भी फैल जाता है। लेकिन जो बिनाइन ट्यूमर होता है, मान लो ये ओनली ट्यूमर है, इस, इस ट्यूमर पर ही अफेक्ट करेगा, इसके अलावा अगर इस ट्यूमर को रिमूव कर दिया जाएगा तो किसी बॉडी पार्ट पर यहाँ पर किसी भी तरह का कोई असर देखने को नहीं मिलेगा। तो ये तो था हमारा बिनाइन और मैलिग्नेंट ट्यूमर की क्या होता है। अब यहाँ पर देखते हैं कि ब्रेन जो CANCER होता है या फिर ब्रेन जो ट्यूमर होता है वो किस किस पार्ट में, मतलब किस किस टाइप्स का होता है। फर्स्ट तो हम देखते हैं ग्लियोमास। तो ग्लियोमास जो हमने देखा कि brain tumor के जस्ट पार्ट हैं कि पर्टिकुलर अगर ब्रेन के जिस लोकेशन में अगर सेल की ग्रोथ हो रही है तो उसके नाम के अकॉर्डिंग यहाँ पर ट्यूमर के नाम दिए हैं। जैसे यहाँ पर लिखा gliomas tumour are related brain tumour, ये भी brain tumor के अंतर्गत आता है। तो इसमें होता क्या है, जो gliomas are growth of cell of that look like glial cell, जो हमारी ग्लियल सेल होती है अगर उसमें सेल की एबनॉर्मल ग्रोथ होने लगती है तो वो ग्लियोमास का रूप ले लेता है, या फिर जीलियल हम बोल सकते हैं, ग्लियल ट्यूमर के नाम से भी हम यहाँ पर बोल सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं कोरॉइड प्लेक्सस ट्यूमर। अब कोरॉइड प्लेक्सस ट्यूमर क्या होता है, जैसे कि कोरॉइड प्लेक्सस ट्यूमर हमें देखने को मिलता है तो choroid plexus tumour start in cell that make the fluid that surround the brain and spinal fluid. जो हमारा कोरॉइड प्लेक्सस ट्यूमर है वो हमारे कोराइ, कोरॉइड्स में देखने को मिलेगा, uh, जो कि फ्लूइड्स को बनाने में हेल्पफुल होता है। तो उसके सराउंड में या फिर ब्रेन के ब्रेन या फिर स्पाइनल कॉर्ड के सराउंडिंग में हमें सेल की एबनॉर्मल ग्रोथ देखने को मिलेगी, या फिर हम बोल सकते हैं this is fluid is called cerebrospinal fluid, like that हम बोल सकते हैं कि इसकी जो सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड जो होता है उसकी जो हम बोल सकते हैं कि जो लेयर्स होती हैं, तो अगर उसमें ट्यूमर फॉर्म हो रहा है तो हम उसे बोलेंगे कोरॉइड प्लेक्सस ट्यूमर।
नेक्स्ट देखते हैं एम्ब्रियोनल ट्यूमर। तो एम्ब्रियोनल ट्यूमर ये स्टार्ट होता है left over from fetal development के टाइम पर ही हो जाता है, जब फीटल का डेवलपमेंट होता है। तो इसे हम एम्ब्रियोनल सेल भी कहते हैं। Stay in brain after birth, जो कि आफ्टर बर्थ के बाद भी स्टे रहता है, क्योंकि हमें एम्ब्रियोनल ट्यूमर हमने बोला क्योंकि ये फीटल्स में ही देखने को मिलता है। पीनियल ट्यूमर्स की बात करते हैं तो पीनियल ट्यूमर्स जैसे कि हम देख पा रहे हैं, pineal tumours start in and and around the brain pineal glands. तो पीनियल ग्लैंड्स में जिस सेल की एबनॉर्मल ग्रोथ हो रही है तो उसे हमने बोला है pineal tumour. The pineal gland is located in the centre of the brain. ये जो हमारी पीनियल ग्लैंड्स होती है वो ब्रेन के सेंटर में देखने को मिलती है, जो जैसे कि हम जानते हैं पीनियल ग्लैंड्स तो जो कि हार्मोन्स के सीक्रेशन के लिए हेल्पफुल होता है। तो अगर पीनियल ग्लैंड में एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाती है तो उसे हम पीनियल ट्यूमर बोल सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं मैनिंगो मैनिंजियोमास। तो मैनिंजियोमास जैसे कि इसका नाम है वैसे ही हम देखते हैं कि मैनिंजिस लेयर में, तो meningiomas are brain tumour are start in the membrane around the brain and spinal cord. जो हमारी मैनिंजिस लेयर होती है या फिर ब्रेन या फिर स्पाइनल कॉर्ड की जो लेयर होती है वहाँ पर अगर ट्यूमर फॉर्म हो रहा है तो उसे हमने बोला है मैनिंजियोमास ट्यूमर। नेक्स्ट हम देखते हैं नर्व ट्यूमर। अब नर्व ट्यूमर क्या होगा कि nerve tumour are growth that happen in and around nerve. जो नर्व्स की नर्व्स के अराउंड में अगर ट्यूमर फॉर्म हो रहा है तो हम इसे नर्व्स ट्यूमर बोलेंगे। पिट्यूटरी ट्यूमर, तो पिट्यूटरी ट्यूमर जैसे कि इसका नाम है, तो पिट्यूटरी ट्यूमर में क्या होगा, brain tumour has begin in around the pituitary gland. तो पिट्यूटरी ट्यूमर, पिट्यूटरी ग्लैंड में अगर ट्यूमर फॉर्म होते हुए देखने को मिलता है तो इसे हम बोलेंगे पिट्यूटरी ट्यूमर। ये बहुत स्मॉल ग्लैंड होती है जो कि हमारे ब्रेन में सिचुएटेड होती है, जो कि बेस में सिचुएटेड होती है। नेक्स्ट हम यहाँ पर बात करते हैं कि इसके कारण क्या-क्या होते हैं कि जो brain tumor है या फिर brain Cancer है, क्या-क्या कारण हो सकते हैं, किन-किन कारणों से हमें देखने को मिलता है। फर्स्टली तो हम यहाँ पर देखते हैं कि एज, अगर ओवर एज हो जाती है, एज पर भी डिपेंड करता है। एक्सपोजर ऑफ रेडिएशन, अगर रेडिएशन के कांटेक्ट में ज़्यादा है इस कारण से भी देखने को मिल सकता है। रेस के चलते, रेस जो होता है उसके कारण भी हमें देखने को मिल सकता है। केमिकल एक्सपोजर, अगर केमिकल, केमिकल का एक्सपोजर ज़्यादा हो रहा है या फिर फैमिली हिस्ट्री है, किसी को फैमिली में पहले से कैंसर है, या फिर हिस्ट्री ऑफ द कैंसर, अगर आपको ही पहले से कैंसर है, किसी भी तरह का कैंसर है, तो भी आपको brain tumor या फिर brain Cancer होने की संभावना हो सकती है। देन इसके अलावा अल्कोहल, अगर अल्कोहल या फिर स्मोकिंग का आप ज़्यादा सेवन करते हैं तो इस कारण से भी ब्रेन में ट्यूमर या फिर अदर जगह पर भी ट्यूमर हमें देखने को मिल सकता है। तो ये हमारे कुछ कारण थे कि कैंसर, brain Cancer होने के क्या-क्या कारण हो सकते हैं। अब सिम्टम की बात कर लेते हैं, तो सिम्टम जब हमारे ब्रेन में है, तो जब ब्रेन में अगर हमें देखने को मिल रहा है brain tumor, तो लक्षण भी इसके कई तरह के देखने को मिलेंगे, क्योंकि ब्रेन एक तरह से हमारे बॉडी को चलाने का एक मेन सिस्टम होता है। अगर वही डैमेज हो जाएगा तो कितनी सारी समस्याएं यहाँ पर होने के चांसेस हैं। तो नोजिया वोमिटिंग तो होगा ही होगा, बहुत ज़्यादा वोमिट फील जैसा होगा, आइस में भी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि ब्रेन का कनेक्शन हमारे पूरे बॉडी में है, वो सेंट्रल हमारा सिस्टम होता है, वो जो वो ब्रेन ही चलाता है हमारे बॉडी को। तो आइस में भी प्रॉब्लम होगी, ब्लरी विज़न होगा, देखने में भी मतलब विज़न जो होगा धुंधला दिखाई देगा, कभी-कभी डबल भी देखने को मिल सकता है। लॉसिंग फीलिंग और movement in arms and leg, मतलब जो लेग होते हैं या फिर आर्म्स होते हैं, सेंसेशन भी जो फीलिंग होती है वो भी लेस हो सकता है। लाइक दैट हम ये बोल सकते हैं कि लाइक पैरालिसिस की, क्योंकि वहाँ पर कभी कभी ब्लड सप्लाई नहीं पहुँच पाएगी, तो इस तरह से भी कुछ कंडीशन देखने को मिल सकती है। ट्रबल विद बैलेंस, जो हमारा बैलेंस होगा वो ट्रबल देखने को मिलेगा। स्पीच प्रॉब्लम, बोलने में बहुत प्रॉब्लम जाएगी। फीलिंग वेरी टायर्ड, बहुत ज़्यादा थकान महसूस होगी, बहुत ज़्यादा टायर्डनेस फील होगा। Confusion is everyday matter, मतलब कन्फ्यूज़न क्रिएट होगा क्योंकि मामला ब्रेन का है। Having trouble following simple commands देखने को मिल सकता है। हेडेक भी होगा, सीजर मतलब झटके भी आ सकते हैं। पर्सनालिटी और बिहेवियर चेंजेस, आपकी पर्सनालिटी या फिर आपका बिहेवियर भी चेंज देखने को मिल सकता है। मतलब यहाँ पर देखने को मिलेगा हियरिंग प्रॉब्लम, जैसे कि सुनने में भी प्रॉब्लम हो सकती है। डिजीनेस भी होगा आपको, वर्टिगो जैसे कि बहुत ज़्यादा सर चकराएगा। Feeling very hungry and gaining weight, आपको बहुत ज़्यादा हंग्री फील होगा, बहुत ज़्यादा भूख लगेगी और आपका वेट भी गेन देखने को मिलेगा। मेमोरी प्रॉब्लम भी हो सकती है, लाइक मेमोरी मतलब आपको किसी भी चीज़ को आप भूल भी सकते हैं। इसके अलावा आपको झटके के साथ साथ आप पैरालिसिस भी हो सकता है कि आप ट्यूमर क्योंकि अगर ज़्यादा बढ़ जाता है तो हमारे किसी नर्व्स को भी दबा सकता है, तो इस कारण से पैरालिसिस भी हो सकता है। तो ये हमारे brain tumor के सिम्टम थे। तो brain tumor बहुत ही डेंजरस ट्यूमर के अंदर आता है। अगर वो कैंसर फॉर्म कर लिया है तो वो तो डेंजर ही है, अगर ट्यूमर है तो वो भी डेंजर है, क्योंकि अगर ट्यूमर को हम रिमूव करते हैं, कीमो देते हैं, तो हमारे अदर आसपास की नर्व्स भी डैमेज हो जाती हैं, और अगर आसपास की नर्व्स जब डैमेज होती हैं तो हमारे बॉडी बॉडी का पूरा सिस्टम ही बिगड़ जाता है। नेक्स्ट हम देखते हैं डायग्नोसिस क्या क्या करेंगे इसका एग्जामिनेशन करने के लिए, पता लगाने के लिए कि कैंसर है ही है कि ओनली ट्यूमर बस है। फिजिकल एग्जामिनेशन करेंगे उसका, एमआरआई और सीटी स्कैन करेंगे ताकि ट्यूमर को प्रॉपर विजुलाइज कर सके कि जो ट्यूमर है वो प्रॉपर हम बोल सकते हैं कि उसमें बिनाइन है या फिर उसका सेफ एंड साइज कितना बढ़ गया है, किस स्टेज में है। नेक्स्ट हम लंबर पंचर भी करेंगे। लंबर पंचर क्यों करेंगे? क्योंकि हमने एक ब्रेन का टाइप देखा जिसमें ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड की लेयर में ट्यूमर देखने को मिल रहा है, तो लंबर पंचर करने से हमें पता चलेगा कि जो ट्यूमर हुआ है वो फैल रहा है, कैंसर जो है वो फैल रहा है या नहीं फैल रहा है।
नेक्स्ट हार्मोन ब्लड टेस्ट करेंगे, क्योंकि हार्मोन ब्लड टेस्ट भी करेंगे। जैसे कि हमने देखा ये पिट्यूटरी जो ग्लैंड होती है, हमने कई ग्लैंड्स के बारे में देखा, तो उन ग्लैंड्स में भी अगर ट्यूमर हो जाता है तो हमारे हार्मोन जो होते हैं वो चेंज हो जाते हैं। बायोप्सी करेंगे, बायोप्सी में हम पर्टिकुलर उस ट्यूमर को जो टिश्यूज़ होते हैं, डेड टिश्यूज़ होते हैं, उनको रिमूव करके बायोप्सी एग्जामिन करते हैं ताकि हम उसको पता लगा सकें कि जो ग्रोथ हो रही है वो एबनॉर्मल जो ग्रोथ हो रही है वो कैंसर की ही हो रही है या फिर नॉर्मल है। तो ये तो हमारे कुछ डायग्नोसिस हो जाते हैं। अब treatment की बारी आती है, तो treatment में हम जो हमारा फर्स्ट रहेगा सर्जरी, क्योंकि ट्यूमर को हम सर्जरी के हेल्प से रिमूव कर सकते हैं, तो इसको हमने बोला है क्रैनियोटॉमी। तो न्यूरो जो हमारे neuro surgeon remove the tumour, जो हमारे सर्जन होते हैं वो ट्यूमर को रिमूव करते हैं, जो भी हमारे ब्रेन में जिस भी पर्टिकुलर एरिया में है तो उस ब्रेन को, उस पर्टिकुलर ट्यूमर को रिमूव करने की प्रोसेस को हम लोग क्रेनियोटॉमी भी बोलते हैं। रेडिएशन थेरेपी, रेडिएशन थेरेपी में हम क्या करते हैं, हाई डोजेस दी जाती है, लाइक जैसे जो x-ray destroy brain tumour cell and shrink the tumour in the type of treatment. Radiation radiation therapy में क्या करते हैं कि श्रिंक करने के लिए सेल को हाई रेडिएशन की हाई रेडिएशन दी जाती है, हाई रेडिएशन डोज दी जाती है। अब रेडियो सर्जरी की बात करते हैं तो रेडियो सर्जरी थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि इसमें क्या किया जाता है, जैसे कि this is type of radiation therapy भी एक टाइप रेडिएशन थेरेपी का ही है, लेकिन इसमें होता क्या है, ये ये ओनली फोकस करता है रेडिएशन ओनली जो पर्टिकुलर जो ट्यूमर है उसे ही फोकस करता है, सर्जरी के हेल्प से इंसीजन करते हैं इसके लिए। रेडिएशन थेरेपी में हम क्या करते हैं कि पूरा ओनली हम बाहर से देते हैं तो उससे हमारे आसपास की सेल भी डैमेज होने के चांसेस रहते हैं, लेकिन रेडियो सर्जरी में इंसीजन करके पर्टिकुलर ट्यूमर पर वो जो हमारी रेज है वो ले जाई जाती है और उसे किल किया जाता है। तो इंसीजन करके मतलब कट लगा के फिर इंसीजन करके उसे वो पर्टिकुलर ट्यूमर पर मतलब श्रिंक किया जाता है। Brachy brachytherapy, this is form of radiation therapy, ये भी एक रेडिएशन थेरेपी का टाइप है। इसमें भी रेडियो एक्टिव सीड कैप्सूल्स और other implant directly to near the cancerous tumour, इसमें भी इम्प्लांट किया जाता है, ये भी रेडिएशन थेरेपी का टाइप होता है। मतलब इम्प्लांट इस तरह से किया जाता है कि जो हमारे कैंसर ट्यूमर है ओनली वो बस किल हो जाए। कीमोथेरेपी जो कि हमने देखा है हर treatment में देखा है, जो कीमोथेरेपी क्या होता है, जो एंटीबायोटिक्स होती हैं, हाई डोज की एंटीबायोटिक्स होती है, एंटी कैंसर ड्रग्स होती हैं, वो कैंसर सेल को किल करने के लिए हेल्पफुल होती हैं। तो ये भी ब्रेन में ट्यूमर है जो उसे किल करने के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होती हैं। इम्यूनोथेरेपी, इम्यूनोथेरेपी में जैसे कि हमने देखा इसे हम बायोलॉजिकल थेरेपी बोलते हैं। ये type of treatment is use your body immune system fight cancer. तो ये हमारे बॉडी के इम्यून सिस्टम को स्ट्रॉन्ग करता है, जो कि हमारे कैंसर को, कैंसर से लड़ने को, लड़ने की क्षमता प्रदान करता है।
टारगेटेड थेरेपी जैसे कि बात करते हैं, ये टारगेटेड थेरेपी होता क्या है? Specific feature in cancer cell without harming healthy cell. तो टारगेटेड थेरेपी में होता क्या है, पर्टिकुलर जो ट्यूमर होता है, पर्टिकुलर जो कैंसर सेल है उस पर ही टारगेट किया जाता है। और जो टारगेटेड थेरेपी की खासियत होती है कि ये हेल्दी सेलों को नहीं मारता है, हेल्दी सेलों को किल नहीं करता है, ओनली जो कैंसर सेल है उसे ही किल करता है। तो ये थी हमारी टारगेटेड थेरेपी। तो ये आज की क्लास में हमने यहाँ पर देखा कि जो हमारे brain tumor है वो उसकी जो treatment है वो किस कारण से होता है। तो मेन तो इसका बहुत ही इंपॉर्टेंट है treatment कि treatment क्या-क्या होता है। सो आई होप कि आपको इस क्लास के हेल्प से brain tumor के बारे में भी बहुत सारी जानकारी प्राप्त होगी। So thank you so much for watching my videos.